है मोदी जी अपने मनोभाव प्रकट करेंगे स्यावर राम चंद्र की जय जय स्यावर राम चंद्र की जय स्रद्धे मंच सभी संथ एवं रशीगण यहां उप्रस्तित और विश्व के कौने कौने में हम सब सखार जुड़े हुए सभी राम भक्त आप सब को प्रणाम आप सब को राम राम आज हमारे राम आ गए है सद्यों की प्रतिच्छा के बाद हमारे राम आ गए है सद्यों का अभूत्पुर्व धैरिय अंगिनत बलिदान त्याग और तपश्या के बाद हमारे प्रपुराम आ गए है इस सुबगड़ी की आप सभी को समस्त देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई मैं अभी गर्व ग्रुह में इश्वरिय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्तित हुआ कितना कुछ कहने को है लेकिन कंठ अवरुद्ध है मेरा शरीर अभी बिस पंदित है चित अभी भी उस पल में लीन है हमारे राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे हमारे राम लला अभी दिव्य मंदिर में रहेंगे मेरा पक्का विश्वास है अपार स्रद्दा है कि जो गटित हुआ है इसकी अनुभूती देश के विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी यह चांट अलोकिक है यह पाई पवित्रतम है यह माहोर यह वातावरन यह उर्जा यह घड़ी प्रभूस्री राम का हम सब पर अशिर्वाद है 22 जन्वरी 2024 का यह सूरज एक अध्भूत आभा लेकर आया है 22 जन्वरी 2024 यह कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं यह एक नएक काल चक्र का उत्गम है राम मंदिर के भूमी पुजन के बाद से प्रती दीन पुरे देश में कुमंग और उत्सा बढ़ता ही जा रहा है निर्मान कार्य देख देश बाद्चियों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था आज हमें सदियों के उस धैर्य की धरोहर मिली है आज हमें स्री राम का मंदिर मिला है गुलामी की मांसिक्ता को तोड़कर उठ खड़ा हो राष्ट अतीज के हर दौंस से होंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे और यह कितनी बड़ी राम प्रुपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं इसे साक्षाद गटित होते देख रहे हैं आज दिन दिशाएं दिख दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है यह समय सामान्य समय नहीं है यह काल के चक्र पर सर्वकालिक शाहिसे अंकित हो रही अमीट स्मृति रेखाएं हैं साथियों हम सब जानते हैं कि जहां राम का काम होता है वहां पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते हैं इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटिव विप्रनाम करता हूँ मैं बाता जान की लक्ष्वन जी भरत तत्रुग्ण सबको नमन करता हूँ मैं पावन आयोध्य पुरी और पावन शर्यू को भी प्रनाम करता हूँ मैं इस पर दैविय अनुभव कर रहा हूं कि जिन के आशिरवात से यह महान कार्य पूरा हुआ है वे दिव्य आत्वाएं वे दैविय विभूतियावी इस समाएं हमारे आसपा सुपस्तित है मैं इनसे भी दिव्य चेत्राओं को भी क्रतग्यता पुर्वक नमन करता हूँ मैं आज प्रभूस्री राम से छमा याचना भी करता हूँ हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सभियों तक यह कार्य कर नहीं पाए हैं आज वो कमी पूरी हुई है मुझे विश्वात है प्रभू राम आज हमें अवश्य शमा करेंगे मेरे प्यारे देश्वास्यों त्रेता में राम आगमन पर पुझ्य संत तुल्शिदाज ने लिखा है प्रभू बिलो की हर्फे पुरबासी जनित वियोग विबत्ति समनासी अर्थात प्रभू का आगमन देकर ही सब अयोद्यवासी समग्र देश्वासी हर्ष से भर गए लंबे वियोग से लंबे वियोग से जो आपत्य आई थी उसका अंत हो गया उस काड़खन में तो वो वियोग केवल चौदा वर्षों का था तब भी इतना सही था इस यूग में तो अयोद्याव और देश्वासीों ने सेंकडो वर्षों का वियोग सहा है हमारी कई कई पीडियों ने वियोग सहा है भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम विराजमान है संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दसकों तक प्रभुसिर राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली मैं आभार वेक्त करूँगा भारत की न्याए पालिका का जिसने न्याए की लाज रख ली न्याए के परियाए प्रभुराम का मंदिर भी न्याए बद्ध तरीके से ही बना साथियों आज गाओं गाओं में एक सार किर्टन संकिर्टन हो रहे हैं आज मंदिरों में उत्सव हो रहे हैं स्वच्छता अभियान कलाए जा रहे हैं पुरा देश आज दिपावली मना रहा है आज शाम घर घर राम जोती प्रजवलित करने की तैयारी हैं कल मैंसरी राम के आशिरवात से दनोश कोडी में राम सेतु के आरंब बिंदू अरिचल मुनाई पर था जिस गड़ी प्रभु राम समुद्रपार करने निकले थे वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा ये बिनम्म प्रयास था वहां पर मैंने पुष्प बंदना की वहां मेरे भीतर एक विश्वास जगा की जैसे उस समय काल चक्र बदला था उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और सुब दिशाने बढ़ेगा अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुस्थान के दोरां मैंने उन स्थानों का चरण प्रस करने का प्रयात किया जहां प्रभु राम के चरण पढ़े जाहे वो नासित का पंच्वटी दाम हो करला का पवित्र त्रिपायर मंदीर हो आंद्र प्रदेश में लेपार्शी हो स्री रंगम मैं रंगनाथ स्वामी मंदीर हो रामेश्वरम मैं श्री रामनाथ स्वामी मंदीर हो या फिर धनुष्कोडी मेरा सवभाग है कि इसी पुनित पवित्र भाव के साथ मुझे सांगर से सर्यू तक की यात्रा का आउसर मिला सांगर से सर्यू तक हर जगर राम नाम का वही उत्सवभाव छाया हुआ है प्रभु राम तो भारत की आत्मा के कन कन से जुड़े हुए है राम भारत वासियों के अंतर मन में विराजे हुए है हम भारत में कहीं भी किसी की अंतर आत्मा को छुएंगे तो इस एकत्व की अनुभूत होगी और यही भाव सब जगह मिलेगा इससे उत्कुस्ट इससे अधीक देश को समायोजीत करने वाला सुत्र और क्या हो सकता है मेरे प्यारे देश वासियों मुझे देश के कोने कोने में अलग अलग भाशों में रामायन सुनने का अउसर मिला है लेकिन विशेष कर पिछले ग्यारा दिनों में रामायन अलग अलग भाशा में अलग राज्यों से मुझे विशेष रुप से सुनने का मोका मिला राम को परिभाशित करते हुए रुश्यों ने कहा है रमंत यश्मिन इती रामह अर्थात जिसमें रम जाए वही राम है राम लोक की इस पृतियों में परवसे लेकर परंपराओं में सर्वत्र समाय हुए हुए हर्यूग में लोगों ने राम को जीया है हर्यूग में लोगों ने अपने अपने शब्दों में अपनी अपनी तरह से राम को अभिव्यक्त किया है और ये राम रस जीवन प्रवा की तरह निरंतर बहता रहता है प्राचिन काल से भारत के हर कौने के लोग राम रस का आचमन करते रहे हैं राम कथा असिम है और रामायन भी अनिंत है राम के आदर्श राम के मुल्य राम की सिक्षाएं सब जगह एक समान है प्रिए देश वाचियों आज इस आयतिहाजिक समय में देश उन व्यक्तित्वों को भी याद कर रहा है जिनके कार्य और समर्पन की वज़े से आज हम ये शुभ दिन देख रहे हैं राम के इस काम में कितने ही लोगों ने त्याग और तपस्या की पराकास्था करके दिखाई हैं उन अंगिनत राम भक्तों के उन अंगिनत कारसेवकों के और उन अंगिनत संत महत्माओं के हम सब रणी हैं साथियों आज का ये अवसर उत्सवता का क्षण तो है ही लेकिन इसके साथ ही यक्षाण भार्तिय समाज की परिपक्वता के बोध का भी खण है हमारे लिए ये अवसर सिर्फ विजय का नहीं बिनय का भी है दुनिया का इतिहास साक्षी है कि कई राष्ट अपने ही इतिहास में उलज जाते हैं ऐसे देशों ने जब भी अपने इतिहास की उलजीवी गांटों को खोलने का प्रयास किया उन्हें सफलता पाने में बहुत कठिनाई आई बरकि कई बार तो पहले से जादा मुश्टिल परिस्थित्या बन गई लेकिन हमारे देश ने इतिहास की इस गांट को जिस गंबीरता और भाउकता के साथ खोला है वो ये बताती है कि हमारा भविश हमारे अतीच से बहुत सुन्दर होने जा रहा है वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बना तो आग लग जाएगी ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाएगे राम लला के इस मंदिर का निर्मा भारतिय समाज के शांती धैरिय आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीक है हम देख रहे हैं कि दिर्मा किसी आग को नहीं बलकि उर्जा को जन्म दे रहा है राम मंदिर समाज के हर वर्क को एक उजवल भविश के पत पर बढ़ने की प्रेणा लेकर आया है मैं आज उन लोगों से आहवान करूंगा आईए आप मैसूस कीजिए अपनी सोच पर पुनर्विचार कीजिए राम आग नहीं है राम उर्जा है राम विबाद नहीं राम संगाधान है राम सिर्व हमारे नहीं है राम तो सब के हैं राम बरतमान नहीं सिर्फ बरतमानी नहीं राम अनंत काल है साध्यों आज जिस तरफ राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के इस आयोजन से पूरा विश्व जुड़ा हुआ है उसमें राम की सर्व व्यापक्ता के दर्शन हो रहे हैं जैसा उत्सव भारत में हैं वैसा ही अनेक देशों में है किया है आज अयोज्ध्या का ये उत्सव में राम एन की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है राम लला की प्रतिष्ठा बस हुदहेव कउटम कम के विचार के भी प्रतिष्ठा है कि शाथियों आज अवध्या में केवल स्री राम के विग्र रूप की प्रान प्रतिष्ठा नहीं उलिए ये श्री राम के रूप में साक्षार भारतिय संस्कृति के प्रति अटूट भी स्वाज की भी प्रान प्रतिष्ठा है ये साक्षार मानिवे मुल्यों और सर्वोच्च आदर्शों की भी प्रान प्रतिष्ठा है इन मुल्यों की इन आदर्शों की आवश्यक्ता आज संपूर्ण विश्व को है सर्वे भवन्तु सुगिदा ये संकल्प हम सद्यों से दोहराते आये हैं अज उसी संकल्प को राम मंदिर के रूप में साक्षात आकार मेरा है ये मंदिर मात्र एक देव मंदिर नहीं है ये भारत की द्रश्टी का भारत के दर्शन का भारत के दिग दर्शन का मंदिर है ये राम के रूप में राष्ट चेतना का मंदिर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है, राम भारत का विधान है, राम भारत की चेतना है, राम भारत का चिंतन है, राम भारत की प्रतिष्टा है, राम भारत का प्रताब है, राम प्रभाव है, राम प्रभाव है, राम नेती भी है, राम नीती भी है राम नित्यता भी है राम निरंतरता भी है राम विबु है विशद है राम व्यापक है विश्व है विश्वात्मा है और इतलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताद्यों तक ही नहीं होता उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी ने कहा है राज्यम दस सहत्रानी प्रप्य वर्षानी रागवा अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर पतिष्ठिद हुए यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापिद हुआ जब त्रेता में राम आये थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुए हजारों वर्षों तक राम विश्वपत्व प्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देश्वाजियों आजयो द्यभूमी हम सभी से प्रत्येग राम वक्त से प्रत्येग भार्पिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्योग का इंतजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस आउसर पर जो दैव जो दैव यह आत्माएं हमें आशिर्वाद देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पवित्र मन से मैसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीड़ी को एक काल जईपत के सिल्पकार के रुप में छुना गया है हजार वर्ष बात की पीड़ी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी इसलिए मैं कहता हूँ यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मन निर्मान चे आगे बढ़कर अब हमें सभी देश्वासी यहीं इस पल से समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत के निर्मान की सोगंद लेते हैं राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राष्टन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूग की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक राम से राष्ट तक होना चाहिए हनुमान जी की भक्ति हनुमान जी की सेवा हनुमान जी का समर्पन यह ऐसे गुण है जिनने हमें बहार नहीं खोजना पड़ता प्रतेग भार्तिय में भक्ति सेवा और समर्पन के भाव समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का अधार मनेंगे और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट